हेमंत सोरेन की अध्यक्षता में कैबिनेट की बैठक हुई। कैबिनेट की बैठक में उन्नीस प्रस्तावों पर मुहर लगी है। इसमें सबसे प्रमुख नवीं से बारहवीं कक्षा तक के छात्र छात्राओं को निःशुल्क पाठ्य पुस्तक एवं पोशाक वितरण किए जाने के प्रस्ताव सहमति से शामिल हैं और इसका लाभ पांच लाख छात्रों को मिलने वाला है। ये रिपोर्ट आप देखिए।
झारखंड में सी एम हेमंत सोरेन की अध्यक्षता में कैबिनेट बैठक हुई। इस दौरान उन्नीस प्रस्तावों पर मुहर लगाई गई। राज्य के करीब पांच लाख विद्यार्थियों को सरकार की ओर से फ्री किताब और पोशाक दी जाएगी। सरकार की ओर से ये लाभ झारखंड के सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले कक्षा नौ से बारहवीं के विद्यार्थियों को उपलब्ध कराया जाएगा। इससे गांव में रहने वाले गरीब परिवारों को काफी राहत मिलेगी। इतना ही नहीं, स्कूल जाने के प्रति विद्यार्थियों में रुझान बढ़ेगा। वहीं झारखंड सरकार राज्य वित्त आयोग का पुनर्गठन करेगी। सरकार की इस पहल से ग्रामीण विकास को रफ्तार मिलेगी। लंबे समय से आयोग के पुनर्गठन की संभावनाएं जताई जा रही थी। वहीं कैबिनेट की ओर से इसे मंजूरी भी दे दी गई है। झारखंड कैबिनेट की बैठक में इस प्रस्ताव पर भी फैसला लिया गया कि पंचायत चुनाव में लगाए गए कर्मचारियों को दैनिक भत्ता कितना दिया जाएगा। उल्लेखनीय है कि इस समय झारखंड के सभी जिलों में पंचायत चुनाव हो रहे हैं। नामांकन की प्रक्रियाएं संपन्न हो चुकी हैं। चुनाव चिन्ह का वितरण भी हो चुका है। चुनाव प्रचार जोरों पर है। कर्मचारियों की ड्यूटी लगाने की तैयारियां भी चल रही हैं। इसमें बड़ी संख्या में महिला कर्मचारी भी इस बार लगाई जाएंगी। झारखंड कैबिनेट की बैठक में कर्मचारियों और अधिकारियों से संबंधित एक अहम फैसला ये भी हुआ कि पदस्थापना का इंतजार कर रहे कर्मचारियों और अधिकारियों का अब किसी सूरत में वेतन नहीं रोका जाएगा। मालूम हो कि पहले पदस्थापना के इंतजार में कर्मचारियों और अधिकारियों को वेतन नहीं मिल पाता था। इस कारण उन्हें काफी परेशानियां होती थी। सरकार के इस फैसले से राज्य कर्मचारियों को राहत मिली है। कर्मचारी लंबे समय से इस फैसले की प्रतीक्षा कर रहे थे। Desk report, network ten.